सकारात्मक विचार सारणी की पुस्तक तैयार करें। एस्थर और जेरी हिक्स हमेशा छोटे छोटे समूहों के लिए कार्यशालाएं आयोजित करते थे। उन्हें हमेशा लगता था कि अगर उन्हें शांत और आरामदायक जगह पर लोगों से चर्चा करने के लिए आमंत्रित किया जाए तो उनके मन से सभी संदेह दूर हो जाएंगे। इस तरह उनके द्वारा कितने ही सेमिनार आयोजित किए गए, लेकिन कई बार इनमें एक मजाक बन जाता था। वे लोग ऑस्टिन में एक मिड रेंज होटल बुक करते थे और कुछ निर्धारित दिनों के लिए यहाँ रुकते थे, लेकिन होता ऐसा था कि वे चाहे कितना भी ध्यान दें या कितनी ही बार आने की अग्रिम सूचना दें, अक्सर ऐसा होता था कि उनका कमरा आरक्षित नहीं होता था। अतः आने के बाद दोबारा चर्चा और हाँ नहीं करके अंत में बचा हुआ कमरा ही उन्हें मिल पाता था। इन सब गड़बड़ियों के बाद वह कहते थे कि अगली बार हम किसी दूसरे होटल में जाएंगे, और हम उनसे कहते थे कि आप दूसरे होटल में ज़रूर देखें, लेकिन वहाँ भी आपके साथ यही होगा, इसे आप टाल नहीं सकते हैं। इस बात पर एस्थर ने शंकाप्रद होकर पूछा, आप क्या कहना चाहते हैं? आप अभी जो निर्णय ले रहे हैं वह कमी या अभाव की भावना के वशीभूत होकर ले रहे हैं। इस जगह कुछ कमी है, इस विचार से आपको दूसरी जगह तलाश करने की ज़रूरत महसूस हो रही है, लेकिन इस कमतरता की भावना के कारण आपको वहाँ भी ऐसा ही व्यवहार मिलेगा। हमारे स्पष्टीकरण पर एस्थर और हिक्स जोर से हंसने लगे, लेकिन तभी उन्हें यह भी याद आया कि इन्हीं कारणों की वजह से उन्होंने पहले भी कितने ही होटल बदले हैं। आपके हिसाब से हमें वाकई में क्या करना चाहिए? हमने उन्हें एक डायरी खरीदने की सलाह दी और उनसे कहा कि इस डायरी को आप सकारात्मक दृष्टिकोण का नाम दें। अब आपको इस होटल से संबंधित जो कुछ भी अच्छा लगे उसे इस डायरी में लिखना शुरू कर दें। एस्थर ने तुरंत लिखना शुरू किया। यहाँ सुविधाएं बहुत अच्छी हैं, यहाँ लेन देन का व्यवहार साफ और स्पष्ट है। यह होटल शहर के केंद्र में स्थित है, इसे ढूंढना आसान है। इसके कमरे अलग अलग आकार के होने के कारण उनमें कम या ज़्यादा लोग आसानी से फिट हो सकते हैं। होटल में काम करने वाले लोग अच्छे और मिलनसार प्रवृत्ति के हैं। जैसे जैसे एस्थर यह सब लिखती गई, उनकी होटल के विषय में भावना बदलती गई। हालांकि उन्होंने होटल के विषय में जो सच था वही लिखा था। उन्होंने ऐसा कहीं नहीं लिखा था कि वो लोग हमेशा हमारी राह देखते हैं या हमारे स्वागत के लिए तैयार रहते हैं, क्योंकि ऐसा अनुभव उन्हें कभी मिला ही नहीं था। यदि वह ऐसा लिखती तो उनके विचारों में द्वंद्व उत्पन्न होता और उनका उनके अंतर्मन से ही विरोध होता। यह सब सकारात्मक अनुभव लिखते लिखते अनजाने में ही उनके मन में होटल के प्रति भावना और स्पंदन बदल गए। विशेषतः उसके बाद होटल वाले भी उनके आने का समय नहीं भूले और हर समय उनका योग्य पद्धति से स्वागत किया गया। यह सब देखकर एस्थर को बड़ा आश्चर्य हुआ कि होटल के कर्मचारियों का व्यवहार उनकी गलती नहीं थी, बल्कि यह एस्थर के विचारों का परिणाम था। उसके बाद तो सकारात्मक दृष्टिकोणों की डायरी में लिखना एस्थर के जीवन का एक अभिन्न अंग बन गया था। हमने उनसे कहा कि आप केवल उन चीज़ों के बारे में ही ना लिखें जिन्हें आप सुधारना चाहते हैं या जो चीज़ें नकारात्मक हैं, बल्कि उन चीज़ों के बारे में भी लिखें जिनके बारे में आपकी भावनाएं पहले से सकारात्मक हैं तथा आप उन्हें और अधिक सकारात्मक बनाना चाहते हैं।
आकर्षण का सिद्धांत आपके अंदर विचार शक्ति का निर्माण करता है। जब आप किसी ऐसी घटना में सहभागी होते हैं जो आपके मन के विरुद्ध हो या कोई अनावश्यक घटना हो गई हो, तो आप इस बात का स्पष्टीकरण देने लगते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। और जब आप स्पष्टीकरण देने लगते हैं या फिर उस घटना की तहकीकात करने लगते हैं, तब आप किसी व्यक्ति विशेष या वस्तु को दोष देते हैं और इसी कारण से आप स्वयं ही नकारात्मक भावना की ओर अग्रसर होते हैं। आप यह बताने लगते हैं कि ये घटना क्यों हुई और किस प्रकार आपकी इच्छा के विरुद्ध है। इन विचारों के कारण अनजाने में ही आप नकारात्मक विचारों को आमंत्रण देते हैं। एक ही समय पर आप सकारात्मक और नकारात्मक इन दोनों बातों पर विचार नहीं कर सकते हैं। आपको किस वजह से असुविधा का सामना करना पड़ा या कौन सी बात आपके लिए असुविधाजनक है, यह बताते बताते अनजाने में ही आप और अधिक नकारात्मक विचारों को आमंत्रित कर लेते हैं। आप उस घटना की तह तक जाकर उसका मूल कारण ढूंढते हैं और आपकी असफलता के लिए कौन जिम्मेदार है ये बताने लगते हैं। परिवर्तन की आपकी इच्छा स्वाभाविक है, समस्या का समाधान ढूंढना भी स्वीकार्य है, लेकिन समस्या का समाधान खोजने के लिए समस्या पर ध्यान केंद्रित करना और समस्या का कारण समझने के लिए समस्या पर ध्यान केंद्रित करना दो अलग-अलग चीज़ें हैं। कोई बात आपके मन मुताबिक नहीं होती है। इस समस्या को समझना समस्या को हल करने की दिशा का पहला कदम है, लेकिन जितना अधिक आप लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करेंगे उतनी ही देर तक आप उसमें फंसेंगे, क्योंकि समाधान और समस्या इन दोनों के ही स्पंदन अलग-अलग स्तर के हैं और समस्या के स्तर के स्पंदन पैदा करके आप उस समस्या का समाधान प्राप्त नहीं कर सकते। जब आप परिवर्तन के नियम के माध्यम से नई संभावनाओं के स्पंदन पैदा करते हैं, तब आप समझ पाते हैं कि इस घटना के साथ ही आपके आसपास कितनी अन्य घटनाएँ हो रही हैं। इसके साथ ही सकारात्मक दृष्टिकोण की किताब आपको एक कला से अवगत करवा देगी। उसके आधार पर आप किसी भी परिस्थिति में सकारात्मक विचार कर सकते हैं। यदि एक बार आपको क्या चाहिए इस विषय की भावना निर्माण करने की कला मालूम पड़ गई, तो वैसे ही विचार भी आना शुरू हो जाएँगे और आपको क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए यह बताने में फ़र्क समझने लगेगा। जब आप किसी चीज़ का सकारात्मक पक्ष देखने लगते हैं तो आपके अंदर सकारात्मक भाव भी निर्मित होने लगते हैं और सकारात्मक भाव निर्माण होने पर उसमें और अधिक सकारात्मक भाव निर्माण करना और उसके स्पंदन को बढ़ाना और अधिक सहज और आनंददायक होता है। सकारात्मक और आनंदमयी भावना से शुरुआत। कई बार लोग किसी घटना के आधार पर अपने विचारों की दिशा निर्धारित करते हैं। ऐसे समय किसी नकारात्मक घटना के घटने पर वह सकारात्मक विचारों की ओर जाने का विचार करने लगते हैं। इस परिस्थिति में उनके सामने घटित घटना उनके ऐसा करने में व्यवधान उत्पन्न करती है। परिणाम स्वरूप सामने की नकारात्मक परिस्थिति और सकारात्मक विचार करने की इच्छा, इन दोनों में द्वंद्व शुरू हो जाता है और उन्हें इनसे पार पाना कठिन लगने लगता है। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि ऐसा न हो तो उसके लिए एक आसान तरीका है। यह तरीका आपको अपने नए दिन की शुरुआत करते समय आजमाना है। इसके लिए आपको सुबह नींद से जगने का समय निर्धारित करना पड़ेगा, क्योंकि यही एक ऐसा समय है जिस वक्त आप सबसे ज़्यादा सकारात्मक होते हैं और नकारात्मकता से दूर होते हैं।
आपको ऐसा करना है कि बिस्तर से बाहर निकलने से पहले ही आपको उन सभी सकारात्मक चीज़ों और घटनाओं का विश्लेषण करना है जो आपके साथ घटती हैं। ऐसा करने से आप दिन के शुरुआत के समय ही सकारात्मक स्पंदनों से भर जाएंगे। उसके बाद आप उस स्तर के स्पंदन से अधिक सकारात्मक स्पंदनों को आकर्षित कर सकते हैं। अब हम सकारात्मकता से इतने भरे हुए हैं कि अगर दिन में कोई नकारात्मक घटना हो भी जाए तो हम उसे आसानी से नज़रअंदाज कर सकते हैं। नींद ऊर्जा निर्मित का स्रोत। नींद एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम अपने स्थूल शरीर के सुख, दुख और समस्याओं से नहीं जुड़ते हैं। अतः यही वह समय है जब हम ऊर्जा पैदा कर सकते हैं और शरीर में नई चेतना का निर्माण कर सकते हैं। जब आप सोने के लिए जाएं तो ऐसा कहें कि अब मुझे बहुत अच्छी नींद लगने वाली है। मेरे शरीर की सभी समस्याओं को रोककर मैं सुबह अधिक स्वस्थ और उत्साहित होकर उठूंगा। ऐसा करने से आप नींद का भरपूर और अच्छे तरीके से आनंद ले सकते हैं। रोज़ सुबह उठना भी नया जन्म लेने जैसा ही होता है। आपका इस शरीर में जन्म लेना और रोज़ सुबह उठना दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। इसीलिए जब आप सुबह नींद से उठें तो स्वयं से कहें, आज मैं खुश रहने के कारण ढूंढने वाला हूँ। मेरे लिए खुश रहने से अधिक महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं है। मैं ऐसे सकारात्मक विचारों को आमंत्रित करूंगा जो उससे भी अधिक सकारात्मक विचारों को आमंत्रित करेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप मेरे स्पंदन इतने उच्च स्तर पर पहुंच जाएंगे कि मुझे दुनिया के सर्वोच्च स्पंदन के स्रोत से एकरूप होने में आसानी होगी। एक दिन पहले सोते समय आप जिन भावनाओं को लेकर सोते हैं, अगले दिन उन्हीं भावनाओं के साथ आप दोबारा शुरुआत करते हैं। यदि आप निराशा और समस्याओं के साथ सोने जाते हैं तो उन्हीं विचारों के साथ आपकी शुरुआत होगी। अब जब आप इन नकारात्मक विचारों की नींव पर इमारत बांधते जाते हैं तो वह आपको और अधिक नकारात्मकता की ओर ले जाएगी। इसीलिए सुबह उठते ही सबसे पहला विचार यह करें कि आज मैं सकारात्मकता और खुश रहने के कारण ढूंढूंगा। आपके सामने खड़ी हुई समस्या और दुनिया भर की समस्याओं पर विचार करने की जगह बिस्तर पर पड़े पड़े यह विचार करें कि आपके आसपास कितनी सकारात्मकता है, आपका घर और पलंग कितना अच्छा है, आपको मिली हुई चादर और तकिया कितना अच्छा है, आपको कितनी शुद्ध और ताज़ी हवा मिल रही है, जिंदा रहने का अनुभव ही कितना मोहक है। इन सकारात्मक विचारों की रस्सी से आप और अधिक सकारात्मक विचार खींचकर ला सकते हैं। आकर्षण का सिद्धांत किसी लेंस की तरह काम करता है। आप उसे जो कुछ भी बताएंगे वह उसी बात को विस्तृत प्रमाण में आपके सामने प्रस्तुत करता है। आपने खुश रहने के कारण ढूंढने की शुरुआत भर की तो यह आपको खुश रखने के और भी अधिक कारण दिखाता है। शुरुआत करने से इस छोटे से प्रयत्न द्वारा आप सकारात्मकता के शिखर तक पहुंच सकते हैं।
सोते समय सकारात्मक भावना जागृत करने की पद्धति। प्राय देखा गया है कि यदि हमारे दिन की शुरुआत सकारात्मकता से हुई है तो पूरा दिन सकारात्मक होता है। हमने यह भी देखा है कि जिस जगह हम विचारों को छोड़कर सोते हैं वहीं से हम सुबह शुरुआत करते हैं। इस कारण रात को सोते समय सकारात्मक भावना के साथ सोना ही फायदेमंद रहता है। इसीलिए हम आगे बताई गई कार्य पद्धति का उपयोग करते हैं। रात को सोते समय दिन भर में घटित होने वाली सभी घटनाओं को याद करें। ऐसा करते समय या तो सकारात्मक बातें याद करें या फिर ऐसी बातें याद करें जिन बातों से आपको आनंद मिला हो। ऐसा करते समय स्वयं को यह बताएं कि यह बात मुझे इसीलिए अच्छी लगी या फिर इस बात में मुझे यह अच्छा लगा क्योंकि आप स्वयं को आनंद देने वाली इसी डोर को पकड़ें और उस डोर के संयोग से रात को सकारात्मक होकर सो जाएं। जब आप रात को सकारात्मक भावना के साथ सोएंगे तो आपकी सुबह भी सकारात्मकता के साथ ही होगी। अब मैं सोने वाला हूँ और मेरे विचार सक्रिय न होने के कारण मेरा शरीर भी शांत होगा, मुझे अच्छी नींद आएगी। सुबह जब मैं उठूंगा तो पहले की तुलना में अधिक उत्साह और खुशी के साथ उठूंगा। अतः ऐसे समय जब तक नींद नहीं आती तब तक आसपास की सकारात्मक बातों पर ध्यान केंद्रित करें और उनका भी आनंद लें। सुबह सकारात्मक भाव में जागने की प्रक्रिया। इस तरह सकारात्मक विचारों के साथ सोने के कारण अर्थात आपकी सुबह सकारात्मक ही होगी। नींद से जागते ही स्वयं से कहें, अरे वाह, मैं दोबारा इस शरीर में प्रकट हुआ हूँ। तुरंत न उठते हुए पहले अपने आसपास की सकारात्मक वस्तुओं का आनंद लें। उसके साथ ही मन में आगे का विचार करें। आज मैं जहाँ भी जाऊँगा, जो भी काम करूँगा, जिनके साथ करूँगा, वह सब आनंददायक होने वाला है। मुझे वह काम करते समय अच्छा ही लगेगा और उसके कारण मैं अधिक से अधिक अच्छे स्पंदन उत्पन्न कर सकूँगा। इस तरह यदि आपने दो मिनट सकारात्मकता के साथ आसपास की परिस्थिति का जायज़ा ले लिया तो भी आपके अंदर स्पंदन निर्माण होने लगेंगे। ऐसे समय आपको कुछ नकारात्मक चीज़ें दिख सकती हैं, लेकिन उन्हें नज़रअंदाज करना है। ऐसे समय खुद को बताएं कि वास्तव में मुझे आनंद देने वाली भावना चाहिए, लेकिन मेरे अंदर दुख की भावना उत्पन्न हो रही है, अर्थात मैं गलत बात पर लक्ष्य केंद्रित कर रहा हूँ। अब मुझे यह मालूम करना है कि मुझे वास्तव में क्या चाहिए। और जब हम हमें क्या चाहिए पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो अपने आप हमारे अंदर अच्छी भावनाएं जन्म लेने लगती हैं और हमारे शरीर में नई चेतना का जन्म होता है।